आज मैं आपको इस पार्टी वेयर अम्ब्रेला लहंगे की cutting और सिलाई करना बताऊंगी। ये इस लहंगे के नाइट पिक्चर्स हैं, तो कितना pretty लुक आ रहा है लहंगे का। मेजरमेंट देखते हैं, हमें लहंगे की लंबाई रेडी चाहिए बयालीस और वेस्ट है यहाँ बत्तीस इंच। तो यहाँ पे जो कपड़ा है सबसे पहले अस्तर के लिए देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये शाइनिंग वाला कपड़ा लिया है जो कि है ढाई मीटर। यहाँ मेन फैब्रिक मैंने लिया है पाँच मीटर। हम यहाँ लहंगे को double Circle में काटेंगे, जिसके लिए हमने चार परत में कपड़े को फोल्ड करते हुए रख लिया है। ये टोटल पाँच मीटर कपड़ा है। तो एक साइड से कपड़ा खुला हुआ मिलेगा और दूसरी साइड पे बंद होगा। देख सकते हैं इस साइड पे बंद है। तो बंद साइड से हमें कमर का निशान लगाना होगा। तो यहाँ पे मैं साढ़े छः इंच पर निशान लगाते हुए एक कर्व ड्रॉ कर लूँगी। यहाँ पे कमर बत्तीस इंच थी तो मैंने यहाँ साढ़े छः इंच पर निशान लगाया है। आपकी कमर ज़्यादा है तो आप गोले की गहराई और बढ़ा दें। अब टोटल लंबाई देखेंगे तो यहाँ पर मैं टोटल लंबाई ले रही हूँ चालीस इंच। इस कपड़े की चौड़ाई साठ इंच की थी, इसलिए इसमें ईज़िली चालीस इंच की हमारी लंबाई निकल रही है। अगर आपके कपड़े का अर्ज कम है तो आपकी पूरी लंबाई नहीं निकल पाएगी, तो ध्यान रखें ज़्यादा अर्ज का कपड़ा ख़रीदें। तो बॉटम में चालीस इंच पर निशान लगाते हुए ये मैंने सर्कल बना लिया है। इसकी cutting कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बचेगा इससे हमें बेल्ट निकाल लेनी होगी। इसको ओपन करेंगे तो दो परत मिलेंगी कपड़े की। तो इस तरह से हमने double Circle में लहंगे को कट किया है। इस तरह से बहुत ज़्यादा घेर हमें मिल जाएगा। जो दोनों साइड खुले हुए हैं इनको सिलाई दे देनी होगी। अब अस्तर की cutting करेंगे। तो अस्तर के लिए सबसे पहले कपड़े को दो परत में फोल्ड करना होगा। तो यहाँ पे दो परत में फोल्ड करते हुए रखा है। इसके बाद इसे डायगनली फोल्ड करना है, एक ट्रायंगल सा बना लेना है। अब कमर का निशान लगाना है यहाँ पर नौ इंच पर। तो इन नौ इंच पर सीधा निशान लगाएंगे और ऊपर से नीचे तक लंबाई नाप लेंगे। कोने से कितनी आ रही है, तो यहाँ पे मेरी लगभग दस साढ़े दस इंच तक आएगा। तो हल्का सा राउंड निशान लगा लेना है। अब इसकी लंबाई देख लेंगे। अस्तर की लंबाई हमारी कम रहे कोई दिक्कत नहीं है, चाहे तो लंबाई बढ़ा भी सकते हैं साइड पर जोड़ लगा के, लेकिन यहाँ पे मैं अस्तर छोटा ही रख रही हूँ। हमारे मेन फैब्रिक से अस्तर छोटा होना चाहिए। अब इसकी cutting कर लेनी है।
Cutting करने के बाद इस तरह से अस्तर मिलेगा। यहाँ पर बेल्ट की चौड़ाई ली है मैंने साढ़े पाँच इंच। लंबाई हमें अपने लहंगे के कमर के अकॉर्डिंग ही रखनी है। फोल्ड करने के बाद हमें बेल्ट दो इंच की मिल जाएगी। अभी जो मेन फैब्रिक है इसकी साइड को यहाँ पर सिलना है, तो एक तरफ ही मैंने इसको सिलाई दी है, अभी दूसरी साइड को नहीं सिलना है। इस तरह से लहंगे को फैला लेंगे। जो अस्तर की Cutting की थी उस अस्तर को इस कपड़े के अंदर सेट करेंगे। सेट करने के बाद कमर पे कच्ची सिलाई लगा देंगे, जिससे कपड़ा इधर उधर खिसके नहीं। तो यहाँ पर मैंने ये कच्ची सिलाई दे दी है। अस्तर को मैंने अटैच कर लिया मेन फैब्रिक से। अब यहाँ पे बेल्ट की साइड को फोल्ड करना है, दोनों साइड को इस तरह से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देनी है। दूसरी साइड को भी फोल्ड कर लेना है। तो देख सकते हैं इस पर मैंने सिलाई दे दी है। सिलाई देने के बाद अब बेल्ट को हम लहंगे की कमर पे रखेंगे और एक सिलाई देते हुए अटैच कर लेंगे। तो इस तरह एक साइड से बेल्ट अटैच हो गई है। अब इसको अंदर की तरफ पलट लेंगे, एक बार फोल्ड करेंगे अंदर को और फिर इस पर सिलाई लगा देंगे एक। तो ऊपर से मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अब इसके साइड को ज्वाइंट करेंगे। तो साइड को ज्वाइंट करने के लिए हम इसके अस्तर में अलग सिलाई लगाएंगे और मेन फैब्रिक में अलग सिलाई लगाएंगे। दोनों को एक साथ हमें ज्वाइंट नहीं करना है। तो पहले यहाँ मेन फैब्रिक पे मैं सिलाई दे दूँगी, इसके बाद अस्तर पे सिलाई लगा दूँगी। इस तरह से देख सकते हैं दोनों फैब्रिक को मैंने अलग-अलग सिलाई लगाई है। अब बॉटम को फोल्ड करेंगे। तो बॉटम को फोल्ड करने के लिए मैंने यहाँ पर ये हॉर्स हेयर ब्रेड ली है, इसे गाउन पट्टी भी बोलते हैं। इसे लहंगे के बॉटम में लगाने से लहंगे की फ्लेयर और ज़्यादा अच्छी आएगी, हमारा घेर और ज़्यादा दिखेगा। तो एक साइड लगाने के बाद अंदर की तरफ पलट देंगे इसको। इसको खींचना बिल्कुल नहीं है, हमें नॉर्मली आराम से लगाना है। अगर खींचेंगे इसमें तो हमारी सिलवटें आ सकती हैं।
तो देख सकते हैं कितना ईजिली हमने ये pretty सा party wear lehenga बना लिया है। तो इसके कमर वाले हिस्से पे इसमें मैं यहाँ पर डोरी डालूंगी और लटकन लगाऊंगी। आप चाहें तो इलास्टिक भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर ये लटकन लगाए हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिए। Thanks for watching, bye bye.